देश में हर साल लाखों बच्चे और लोग पढ़ाई या फिर जॉब के सिलसिले में दूसरी कंट्रीज में जाना पसंद करते हैं। फिर इसके लिए उन्हें चाहे घर बेचना पड़े या फिर लोन लेकर जुगाड़ करना पड़े, लेकिन वो इस मौके को नहीं जाने देना चाहते। लेकिन कुछ इसी तरह जॉब और पढ़ाई के मकसद से बाहर गए बच्चे एक देश में फंस गए हैं और इस देश का नाम है कंबोडिया। मीडिया रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग भारत से गए इन बच्चों को जुर्म करने के लिए जबरदस्ती धकेला जा रहा है। उनसे कुछ ऐसा करने को कहा जा रहा था जो वो कभी करना ही नहीं चाहते। और हैरानी की बात तो यह है कि एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि पांच हजार भारतीयों के साथ कुछ ऐसा ही किया जा रहा है। लेकिन सवाल यहां पर यह खड़ा होता है साहब कि जब इतनी बड़ी संख्या में ऐसा कुछ हो रहा है तो इस बात का कहीं कोई जिक्र क्यों नहीं है और ऐसा क्या करवाया जा रहा है इन लोगों से जो ये लोग करना ही नहीं चाहते और सुसाइड अटेम्प्ट करना इन्हें एक बेटर ऑप्शन लग रहा है। तो चलिए फिर जानते हैं कि क्या है असली मुद्दा जो कंबोडिया में चल रहा है। इंडिया से लगभग सैंतालीस सौ किलोमीटर दूर साउथ ईस्ट एशिया में एक देश है जिसका नाम है कंबोडिया। दुनिया का अब तक का सबसे बड़ा मंदिर इसी देश में। पचानवे परसेंट लोग यहां बुद्धिज्म को फॉलो करते हैं। वैसे तो ये देश बहुत सुंदर है, लेकिन इस देश में जो हो रहा है वो भी भारतीयों के साथ, वो काफी हैरान और परेशान कर देने वाली बात है, क्योंकि यहां रह रहे भारतीय स्टूडेंट्स और काम करने वाले एजुकेटेड लोगों से जबरदस्ती क्राइम करवाया जा रहा है और वो भी इंडियन लोगों के खिलाफ। जी हां, मतलब जो स्कैम कर रहा है वो भी भारतीय है और जिसके साथ हो रहा है वो भी भारतीय है। और एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अब तक पांच सौ करोड़ से ज्यादा का चूना भारतीयों को लगाया जा चुका है। तो होता यह है कि जब भारत से स्टूडेंट्स और काम के पर्पज से जुड़े लोग कंबोडिया पहुंचते हैं तो वहां पहुंचते ही सबसे पहले स्पेसिफिकली कुछ बच्चों से उनके पासपोर्ट छीन लिए जाते हैं। इसके बाद शुरू होती है इनकी जद्दोजहद, क्योंकि इन लोगों से दिन के बारह बारह घंटे काम करवाया जाता है और वो भी ऐसा कोई काम नहीं जिसके बारे में ये लोगों से डिस्कस कर सकते हैं, बल्कि इनसे जो काम करवाया जाता है उसे हिंदुस्तान में लूट खसोट और स्कैमिंग कहा जाता है। और फिर ये बन जाते हैं साइबर ठग, जो अपने ही भारतीयों को लूटते हैं। लेकिन अगर इनमें से कोई काम करने से मना कर दे तो इन्हें पीटा जाता था, बिजली के झटके दिए जाते हैं और अगर ऐसा एक दो के साथ होता तो समझ में आता, लेकिन फिलहाल ढाई सौ से ज्यादा रिकॉर्ड्स के ट्रैक करने के बाद परत दर परत इसकी सच्चाई खुलती जा रही है। सच्चाई के सामने आते ही इसी अप्रैल के महीने की शुरुआत में इस बात को लेकर काफी डिस्कशंस हुए, जिससे यह बात साफ हो गई है कि home ministry, foreign ministry, electronics और I T ministry ने मिलकर साइबर क्राइम सेंटर और सेफ्टी ऑफिशियल्स की बैठक हुई है, जिसमें कंबोडिया में फंसे इन हजारों भारतीयों को बचाने के लिए जबरदस्त मीटिंग की गई। अभी तक कंबोडिया में फंसे हुए कुल लोगों में से केवल तीन लोगों को ही वापस लाया जा सका है और हैरानी की बात तो यहां पर यह है कि ये तीनों ही बेंगलुरु के हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आखिर कंबोडिया में चल रहे इस जुर्म का पता कैसे चला, कैसे पता चला कि भाई इंडिया से गए भारतीयों के साथ इस तरह का बर्ताव किया जा रहा है जो बिल्कुल भी सहने लायक नहीं है। तो बात पिछले साल तीस सितंबर दो हज़ार तेईस की है, जब ओडिशा में राउरकेला पुलिस ने एक साइबर क्राइम गैंग का भांडाफोड़ किया था। जब इन लोगों को पकड़ा गया तो ये देखने में एक नॉर्मल स्कैमिंग गैंग की तरह दिखाई दे रहा था, लेकिन फिर धीरे धीरे एक के बाद एक इस स्कैम से जुड़े लोगों की जब धर पकड़ शुरू हुई तो देश के अलग अलग हिस्सों से आठ लोगों को गिरफ्तार भी किया गया और ये वही लोग थे जो लोगों को देश से बाहर काम दिलवाने के मकसद से कंबोडिया ले जाने में शामिल थे। लेकिन पुलिस तक यह मामला और गहराई तक तब पहुंचा जब सेंट्रल गवर्नमेंट के हाईएस्ट पोस्ट पर काबिज एक ऑफिशियल के साथ लगभग सत्तर लाख रुपए की ठगी हो गई। और जब सर्विलांस और जांच पड़ताल के बाद इस चीज को खंगाला गया तो पता चलता है कि बड़ा गिरोह इस तरह के साइबर क्राइम में शामिल है और वो जामताड़ा से नहीं बल्कि कंबोडिया से इस तरह के ऑपरेशंस को अंजाम दे रहा है। इस बात के मीडिया में आने से ठीक कुछ दिन पहले ही जब विजिलेंस ने स्ट्रिक्ट एक्शंस लेना शुरू किया तो एक के बाद एक आठ लोगों को गिरफ्तार किया गया और इसके बाद सोलह लोगों के खिलाफ लुकआउट सर्कुलर जारी भी किया गया। इतना ही नहीं, मामले की गहराई को देखते हुए तेजी से एक्शन लेते हुए हैदराबाद हवाई अड्डे पर दो लोगों को हिरासत में लिया गया जो कंबोडिया से लौट रहे थे। इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट के मुताबिक अब तक की जांच से पता चला है कि ज्यादातर एजेंट्स साउथ स्टेट से हैं। ये बात तो जाहिर है कि साउथ में ज्यादातर लोग I T field से ही बिलोंग करते हैं और इनमें से ज्यादातर वो हैं जो या तो बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी से नहीं पढ़े हुए हैं या फिर उन्होंने किसी वजह से अपना कॉलेज ड्रॉप आउट किया है, जिसके बाद जब इन्हें जॉब या फर्दर स्टडीज करनी होती है तो ये लोग अपने दोस्त या फिर उनके लिंक्स के थ्रू यहां तक पहुंचते हैं, जिसके बाद इनको स्कैमिंग में धकेलने का प्रोसेस चालू हो जाता है। उन्हें डेटा एंट्री नौकरियों के बहाने पहले कंबोडिया भेजा जाता है और अब उन्हें साइबर फ्रॉड करने के लिए मजबूर किया जा रहा है। जांच एजेंसी के एक सूत्र ने इंडियन एक्सप्रेस को बताया है दोस्तों कि कंबोडिया में फंसे लोगों को भारतीयों को धोखा देने के लिए कहा जा रहा है और ऐसा इसलिए क्योंकि जबकि इंडियन बनकर बाहर देश से कॉल करता है तो उस पर अपने देश से होने की वजह से ज्यादा भरोसा कर लिया जाता है। कभी कोई लीगल ऑफिसर बनकर चंगुल में फंसाया जा रहा है, कभी ये कहकर कि पार्सल में कुछ ऑब्जेक्शनल मिला है। इस तरह की दलीलों और बातों से सीधे साधे लोगों को फंसाया जा रहा है। अब आइए आपको यह भी बताते हैं कि वहां इन स्टूडेंट से क्या करवाया जाता है। जिन तीन लोगों को इस चंगुल से निकाला गया है उनमें से एक स्टीफन ने यह बताया कि उसे मंगलुरु में एक एजेंट ने कंबोडिया में डेटा एंट्री की नौकरी का ऑफर दिया। इसके बाद उसने एजेंट को बताया कि उसके पास I T I की डिग्री है और उसने कोविड के टाइम पर कुछ कंप्यूटर कोर्स भी किए हुए हैं। इतना ही नहीं, उसने यह भी बताया कि वो वहां अकेले नहीं था बल्कि उसके साथ कुल तीन लोग और थे।
इसके बाद जब वो कंबोडिया के एयरपोर्ट पहुंचते हैं तो कंबोडिया में उन्हें एक ऑफिस में ले जाया जाता है। वहां उसका इंटरव्यू लिया और उन्हें पास भी कर दिया जाता है। लेकिन जब वो जॉब को ज्वाइन करते हैं तो उन्हें बाद में पता चलता है कि उनका काम फेसबुक पर प्रोफाइल ढूंढना और ऐसे लोगों की पहचान करना जिनके साथ धोखाधड़ी की जा सकती है। इसके बाद उसने ये भी बताया कि वहां एक पूरी टीम चीन की भी थी और एक मलेशियाई ट्रांसलेटर और उनके बीच कम्युनिकेशन सेंटर था। इसके बाद उसने स्टीफन ने यह बताया कि उन्हें अलग अलग प्लेटफॉर्म से महिलाओं की तस्वीरें निकालनी होती थी और उससे फेक अकाउंट बनाने होते थे। इसका टारगेट सेट था और अगर टारगेट पूरा नहीं हुआ तो खाना नहीं दिया जाता था या अपने कमरे में सोने नहीं दिया जाता था। इनसे जबरदस्ती काम करवाया जाता था, जो कि एक लेबर से भी बदतर हालातों में रहते थे ये लोग। इस स्कैम की खबर मीडिया में इतने बड़े लेवल पर नहीं दिखाई गई शायद जितनी दिखानी चाहिए थी, क्योंकि शायद इस खबर के मेन मीडिया में आने के बाद लोग इस तरह के स्कैम से सचेत हो जाते और लोग जो इस स्कैम के चंगुल में फंसे हुए वो इस तरह के चंगुल में ना पड़ते। लेकिन मीडिया ना जाने क्यों हमेशा ऐसी खबरें देश के सामने रखने में चूक जाता है। लेकिन एक बात तो यह भी सच है कि इंडिया में साइबर क्राइम के अगेंस्ट अभी तक कोई बहुत सख्त कानून नहीं बने और शायद इसलिए आज भी लोग साइबर क्राइम को न केवल देश से बाहर रहकर बल्कि देश के अंदर रहकर भी अलग अलग तरह से अंजाम दे रहे हैं। अब देश के अंदर साइबर क्राइम के नाम से फेमस गांव जामताड़ा का नाम तो आप सबने सुना होगा। जी हां, ये वही गांव है जहां के बच्चे बच्चे के पास चार से पांच फोन और ढाई सौ से तीन सौ सिम आपको काफी आसानी से मिल जाएगी। और ऐसा इसलिए क्योंकि ये इनके वो हथियार हैं जिससे भले ही किसी को शारीरिक रूप से नुकसान ना पहुंचे, लेकिन हाँ, उसे फाइनेंशियली और मेंटली बहुत नुकसान पहुंच सकता है। नब्बे के दशक में ट्रेन लूटने से शुरू हुआ इनका ठगी का धंधा अब पूरी तरह से हाईटेक है। पढ़े लिखे I T engineer तक भी इनकी ऑनलाइन ठगी के शिकार बन जाते हैं। पंजाब के मुख्यमंत्री की पत्नी से लेकर केरल के एम पी तक, बंगाल के एक I P S अफसर की पत्नी से लेकर नामी गायक तक, सॉफ्टवेयर प्रोफेशनल से लेकर हाउस वाइफ तक, कौन है जो इनका शिकार ना बना हो। हाल ही में टेलीकम्युनिकेशंस डिपार्टमेंट ने बिहार झारखंड लोकेशन के ढाई लाख सिम कार्ड को बंद करने का फैसला लिया है। इनमें से ज्यादातर सिम जामताड़ा और उसके आसपास के इलाकों में यूज किए जा रहे थे। झारखंड पुलिस के मुताबिक जामताड़ा में साल दो हज़ार बीस से लेकर अब तक साइबर अपराध के आरोप में एक सौ सत्तर लोगों की गिरफ्तारी हुई है। ये गिरफ्तारी सिर्फ जामताड़ा पुलिस ने की है। दूसरे राज्यों की पुलिस भी यहां वैसे पांच सौ से ज्यादा बार छापेमारी कर चुकी है। दिल्ली पुलिस ने मई दो हज़ार तेईस में इक्कीस हजार सिम कार्ड्स के साथ जामताड़ा से पांच लोगों को पकड़ा था। जामताड़ा गैंग पर पुलिस के साथ साथ ई डी की भी कार्रवाई हो चुकी है। दो हज़ार इक्कीस में ई डी ने जामताड़ा गैंग से जुड़े सदस्यों की छियासठ लाख की संपत्ति जब्त की थी, लेकिन इसके बावजूद अपराध में कमी नहीं आई है साहब।
साल दो हज़ार इक्कीस में जामताड़ा में बहत्तर केस दर्ज किए गए, जबकि ये संख्या दो हज़ार बाईस में बढ़कर तिहत्तर हो गई। पुलिस लाख कोशिशों के बाद भी साइबर ठगों को मिट्टी में मिलाने में नाकाम साबित हो रही है। लेकिन क्यों? दरअसल जामताड़ा गैंग के अपराधी जब पुलिस गिरफ्त में आते हैं तो उन पर सिर्फ साइबर अपराध से जुड़े मुकदमे दर्ज ही किए जाते हैं और तुरंत ही उन्हें साइबर अपराध की धाराओं में जमानत भी मिल जाती है। बता दें कि पुलिस से शिकायत मिलने के बाद जामताड़ा गैंग के सदस्यों पर I T act दो हज़ार आठ की धारा तिरालीस, छियासठ सी और I P C धारा चार सौ उन्नीस के तहत केस दर्ज करते हैं, जो जमानती धारा है। साइबर एक्सपर्ट्स के मुताबिक भारत में साइबर फ्रॉड केस में मैक्सिमम तीन साल की सजा हो सकती है। वो छूटते ही फिर से अपना पुराना धंधा पानी शुरू कर देते हैं। इसके अलावा जामताड़ा की ये कहानी काफी पुरानी है, जड़ें काफी दूर तक फैली हुई हैं इसकी, इसलिए इसे खत्म करना इतना आसान भी नहीं है। पुलिस बताती है कि हेलो गैंग मेंबर्स के खानदान के लोग पहले ठगों के स्टाइल में लूटपाट करते थे, बाद में उन लोगों ने अपने पेशे के तौर तरीके बदले। उन्हीं की नई पीढ़ी ने अब साइबर क्राइम में हाथ पक्का कर लिया है। मामूली जोखिम और माल ही माल, भला कौन ही छोड़ना चाहेगा इसे। जामताड़ा के लोग खानदानी ठगी की इसी विरासत के वारिस हैं। पिछले दस सालों में यहां सैकड़ों हजारों ऑनलाइन ठगी की वारदातों को अंजाम दिया जा चुका है। जामताड़ा के ज्यादातर गांव इन्हीं साइबर क्राइम में लगे हुए हैं। इन्हें गिरफ्तार किया जाता है, लेकिन रिहा होते ही फिर अपने खानदानी बिजनेस में लग जाते हैं। न सिर्फ जामताड़ा बल्कि देश के अलग अलग हिस्सों में इन्होंने अपने ठिकाने बना लिए हैं। हरियाणा, राजस्थान में जामताड़ा ने अपनी कई ब्रांच खोल ली हैं, जहां लोगों को ठगी के लिए तैयार किया जाता है। कैसे लोगों के साथ साइबर क्राइम करना है, इसके लिए ये बाकायदा ट्रेनिंग कैंप भी चलाते हैं। खैर, ये बात तो जगजाहिर है साहब कि आप चोर को कितनी भी बंदिशों में रख लें, लेकिन वो कोई ना कोई नया तरीका ढूंढ ही लेगा। लेकिन हाँ, अगर देश के अंदर साइबर क्राइम से रिलेटेड कानून जितना पावरफुल और सख्त होगा, शायद इसमें आपको कुछ चेंजेस जरूर देखने को मिले। और हाँ, शायद तब किसी और देश में भारतीयों को इस तरह से कैदी ना बनाया जाए, वो भी अपने ही देश के लोगों को लूटने के लिए। और यहाँ मीडिया को भी एक अहम भूमिका निभानी होगी, क्योंकि देश जरूरी खबरें देखना चाहता है, ना कि ये कि सचिन की सीमा को पिंपल हो गए हैं। खैर, उम्मीद करते हैं ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे और हाँ, वीडियो को लाइक करना ना भूलें।